हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं लेके आई हूँ फोर Tucks belt blouse की स्टिचिंग। इसकी कटिंग की वीडियो मेरे चैनल पे मिल जाएगा।
सबसे
पहले हम टक्स को सिलेंगे। तो ये देखिए नीचे बेल्ट है, बैक साइड का भी पीस है। सबसे पहले हम टक्स को सिल लेंगे, सिल के रेडी करेंगे। तो सबसे पहले हम आगे वाले पीस को लेंगे। ये थर्टी सिक्स साइज़ का है। देखिए इस तरीके से हम इसको रख के इसे सिलेंगे। इस तरीके से हमें फोल्ड करके इस पर जो निशान लगा है उस पर सिलाई लगाना है। जिस तरीके से निशान लगा है उसी तरीके से आपको सिलाई लगाना है इस पर। इसी तरीके से हम दोनों पीस में सिल के तैयार कर लेंगे। ये जो साइड वाला जो निशान लगा है इस पर बिल्कुल हाफ़ इंच से भी कम इस पर सिलाई लगाना है और सब पे बराबर सिलाई लगाएँगे, इस पर बहुत ही ज़्यादा कम होगा। चलिए हम इन दोनों को सिल के रेडी कर लेते हैं। देखिए यहाँ हम Tucks लगा लिए हैं। यहाँ देखिए Tucks सिल के रेडी है। देखिए इस तरीके से हम सिल के तैयार किए हैं। अब इसमें हम बेल्ट अटैच करेंगे। देखिए ये बैक साइड का पीस है, इसमें भी हम Tucks लगा लिए हैं। अब हम बेल्ट लगाएँगे इसमें। बेल्ट को सीधे साइड से रखना है, हमें इस तरीके से बेल्ट को रखना है। सीधे साइड से बेल्ट को रखेंगे। देखिए इस तरीके से रखेंगे, थोड़ा बेल्ट हल्का सा आगे की तरफ निकालते हुए हाफ इंच आगे निकाल के फिर उस पर हाफ इंच की सिलाई लगाएँगे। सिलाई लगाने के बाद, नीचे सिलाई लगाने के बाद ऐसे इस तरीके से हमें पलट लेना है। पलटने के बाद उसके ऊपर हमें दो सिलाई लगाना है। देखिए इस तरीके से हम बेल्ट लगा के तैयार कर लिए हैं। इसके ऊपर हम दो दो सिलाई लगाए हैं हाफ इंच की दूरी पे। अब देखिए ये बेल्ट साइड से बड़ा है तो इसे हम निशान लगा के बराबर करके इसे काट लेंगे। देखिए इस तरीके से हम स्केल की सहायता से निशान लगा के बराबर कर लेंगे। बराबर करके इसकी कटिंग कर लेंगे। देखिए इसे बराबर कर लिए कट करके। अब इसमें हम पट्टी लगाएंगे। हाँ, हुक काज की जो पट्टी होती है उसे हम लगाएंगे।
देखिए राइट साइड में हम देखिए रख के दिखा रहे कि इसके बराबर का है, ऐसे हम निशान लगा के काट के रखे हैं। हमें राइट साइड में हुक की पट्टी लगाना है और लेफ़्ट साइड में कांच की पट्टी, तो हमें इस तरीके से लगाना है। एक चौड़ा पट्टी होगा, एक पतला पट्टी। देखिए राइट साइड में हम हुक के लिए लगा रहे हैं पट्टी, तो हमें इस तरीके से ऊपर से रखना है, सीधे वाली साइड से रखना है और ये हम उल्टे साइड से रखेंगे। देखिए इस तरीके से हम पट्टी लगा के तैयार कर लेंगे। देखिए लेफ़्ट साइड का जो मेरा कांच वाला साइड होगा उस पर हम डबल सिलाई चलाएँगे। ये जो राइट साइड का जो हुक वाला होता है उस पर हम एक सिलाई चलाएँगे, वो तुरपाई होता है। देखिए इस तरीके से हम हुक कांच की पट्टी तैयार कर लेंगे। अब दोनों को हम अटैच कर लेंगे। पीछे वाले पीस में हम आगे वाले पीस को अटैच करेंगे। सीधा वाला साइड बीच में होगा। देखिए दोनों सीधा सीधा साइड हम ऐसे बीच में रख लेंगे, उल्टा साइड ऊपर है। इस तरीके से हमें रख लेना है पीस को। अब इस पर हम निशान लगाएंगे। नेक की साइड में हाफ इंच और आर्म होल की साइड में हाफ इंच से ज़्यादा रखेंगे। इस तरीके से हमें झुकाव देना है। इस तरीके से हम निशान लगा के इस पर सिलाई लगा लेंगे शोल्डर पे। देखिए इस तरीके से हम सिलाई लगा के इसे तैयार कर लिए। अब इसमें हम स्लीव्स अटैच करेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें फोल्ड करके इस पर सिलाई लगा लेना है। अब देखिए हमें इस तरीके से रख के देखना है। आगे वाले साइड में हाफ इंच हम छाटेंगे। हम पहले नहीं छाटते, जब लगाना होता है स्लिप तब हम छाट के इसमें फिर लगा लेते हैं। देखिए इस तरीके से हाफ इंच कट कर लेंगे। अब इसके ऊपर हम ऐसे रखेंगे, बीच में रख के बीच से सिलाई लगाना शुरू करेंगे। इस साइड से फिर इधर से इधर लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से हम स्लिप्स लगा के तैयार कर लिए हैं। अब इसे हम उल्टा कर लेंगे। अब इसकी हम फिटिंग का टिक लगाएंगे। इसको अच्छे से बराबर रख लेना है ब्लाउज़ को। फिर इस पर हम फिटिंग का निशान लगाएंगे।
देखिए इस तरीके से हमें निशान लगाना है। तो यहाँ से लेंगे हम नाइन इंच। यहाँ से हम नाइन इंच लेंगे। नाइन इंच पे टिक करेंगे, नीचे से हम सेवन पॉइंट फाइव इंच लेंगे। लाइन सीधी कर लेंगे। यहाँ स्लीव्स पे पहले से ही टिक लगा है तो उसे हम बस सीधा कर लेंगे। अब इस साइड में हमें निशान लगाना है तो हम काज वाली साइड है तो इसे हम काज वाली पट्टी जो है उसे हम छोड़ के फिर हम इसका नाप लेंगे। इस तरीके से हमें काज वाली पट्टी छोड़ के फिर नाइन इंच लेना है। नाइन इंच पे हम टिक कर लेंगे, नीचे से भी हम पट्टी को छोड़ते हुए सेवन पॉइंट फाइव पे टिक करेंगे। लाइन सीधी कर लेंगे। स्लीव्स मेरा फाइव इंच होगा, फिटिंग फाइव इंच तो हम फाइव इंच पे टिक करेंगे। ऐसे टिक करके हम लाइन सीधी कर लेंगे। अब इस पर हम सिलाई लगाएँगे। दोनों साइड में हम फिटिंग का सिलाई लगा लेंगे। इस पर हमें दो तीन सिलाई लगाना है कि ढीला टाइट हो तो हम खोल सकते हैं। तो इस पर हम दो तीन सिलाई लगा लेंगे हाफ़ हाफ़ इंच की दूरी पे। देखिए इस पर हम सिलाई लगा लिए हैं और ये तैयार हो गया है। फिटिंग कर चुके हैं इसका। नीचे का हम फोल्ड करके भी सिल लिए हैं बैक साइड का और अब इसकी हम नेक तैयार करेंगे। देखिए हम नेक के लिए पट्टी तैयार कर लिए हैं। इसको जोड़ के हमें ऐसे तैयार कर लेना है। ब्लाउज़ को हम सीधा कर लेंगे। देखिए ब्लाउज़ सीधा कर लिए, अब हम बीच से पट्टी को फोल्ड कर देंगे। अब इस तरीके से हमें रखना है, सीधे साइड से रखना है, थोड़ा सा कपड़ा आगे निकालते हुए, और यहाँ से हाफ़ इंच पे हम सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगा के ऐसे हम पलट लेंगे। आप चाहें तो इस पर तुरपाई कर सकते हैं या इसकी पाइपिंग बना सकते हैं। हम पाइपिंग बनाए हैं, देखिए इस तरीके से हम बना के तैयार कर लेंगे। देखिए ब्लाउज सिल के तैयार है।